हे गाइस, आपका स्वागत है वॉचर यान के एक और वीडियो में। एंड गाइस, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो गाइस, रिसेंटली ही मैंने Ant-Man and the Wasp Quantumania के कुछ माइनर प्लॉट डिटेल्स रिवील किए थे, जिसको रिपोर्ट किया था केसी वॉल्स ने। बट फ्रेशली डैनियल आरपी के, जो कि one of the most reliable insider हैं, उन्होंने भी Ant-Man and the Wasp Quantumania के कुछ मेजर प्लॉट डिटेल्स रिवील किए हैं। एंड गाइस, इसको पढ़ के मैं श्योर हो गया हूँ कि ये मूवी फेज फोर की one of the best movie होने वाली है। एंड ऑफकोर्स इसमें स्पॉइलर होंगे तो स्पॉइलर वार्निंग। तो गाइस, मूवी के स्टार्ट में हमें एक फ्लैशबैक देखने मिलेगा जिसमें हम देखेंगे कि जैनेट वैन डाइन कैंग से मिली थी जिस टाइम वो क्वांटम रियल्म के अंदर ट्रैप्ड थी। एंड उस टाइम ही उसे सेंस हो गया था कि कैंग पूरे मल्टीवर्स के लिए कितना बड़ा थ्रेट है। Then present day में वो फिर से कैंग के प्रेजेंस को सेंस करती है, तो ये सब वो अपने फैमिली को बताती है कि कैंग कितना बड़ा थ्रेट है एंड वो सेंटर ऑफ टाइम पे टेक ओवर करना चाहता है, जिसके लिए उसने क्वांटम रियल्म को इन्वेड कर दिया है। सो अब Ant-Man, Wasp, Janet and Hank Pym मिलके सारे क्वांटम रियल्म के अंदर जाते हैं एंड उसे एक्सप्लोर करते हैं जानने के लिए कि असलियत में यहाँ हो क्या रहा है। Then quantum realm के अंदर वो किंग क्राइलर के किंगडम में जाते हैं एंड यहाँ पता चलता है कि जब जेनेट क्वांटम रियल्म के अंदर ट्रैप थी वो यहीं पे रहती थी and King Krylar and Janet के बीच उस टाइम कुछ कुछ चल भी रहा था। एंड यहाँ तक कि अभी भी जेनेट के लिए उसके फीलिंग्स बाकी हैं। सो ये दोनों जब फिर से मिलते हैं तो सब कुछ ऑकवर्ड हो जाता है। Then क्राइलर रिवील करता है कि वो कैंग एंड उसके एडवाइजर मोडोक के अगेंस्ट एक आर्मी बना रहा है उनसे लड़ने के लिए। एंड जो पहले र्यूमर सुनने मिला था कि हमें क्राइलर एंड कैंग के बीच एक फाइट देखने मिलेगा, वो अब पूरी तरह से कंफर्म हो गया है। एंड गाइस, मोडोक की बात करें तो यहाँ पे मोडोक को येलो जैकेट यानी कोरी स्टॉल ही प्ले करेंगे because obviously उसे रिवेंज लेना है Scott Lang and Hank Pym से। Then एंट फैम भी क्राइलर के साथ मिल जाते हैं एंड उसकी मदद करते हैं। Then according to this leak एक ट्विस्ट आता है कि एट सम पॉइंट मोडोक भी कैंग को बिट्रे कर देता है एंड एंटमैन के टीम के साथ मिल जाता है एंड ये लोग मिल के उसे पावरलेस कर देते हैं एंड कैंग को क्वांटम रियल्म के अंदर ट्रैप कर देते हैं। Then in the end MODOK फिर से बिट्रे करता है बट इस बार एंटमैन एंड उसकी फैमिली को एंड उन्हें भी क्वांटम रियल्म में कैंग के साथ छोड़ के वो खुद रियल वर्ल्ड में चला जाता है। एंड गाइस, ये मैं बता दूं कि ये सब सीन्स एक टेस्ट स्क्रीनिंग से लीक हुए हैं, सो इसके चांसेस हैं कि अभी भी कुछ पर्टिकुलर सीन्स चेंज हो सकते हैं। एंड ऑल्सो आज ये एक टेस्ट स्क्रीनिंग था सो कोई पोस्ट क्रेडिट इसमें नहीं दिखाया गया। And guys, now let me tell you one thing कि ये याद रखिए कि कैंग के बहुत से वेरिएंट्स हैं एंड थैनोस की ही तरह कैंग अब mcu का नेक्स्ट बिग बैड होने वाला है। सो हमें कैंग फ्यूचर के मल्टीपल प्रोजेक्ट्स में देखने मिलेगा। And my time to shine hello Grace Randolph and ऐसे कई इंसाइडर्स ने भी यही सेम चीज बोली है कि कैंग आगे के मल्टीपल प्रोजेक्ट्स में अपीयर होगा। इनफैक्ट कैंग के हमें मल्टीपल वेरिएंट्स देखने मिलेंगे like Kang the Conqueror, Rama-Tut, Immortus, Iron Lad. हालांकि ये एक हीरो है बट हाँ ये भी एक कैंग का वेरिएंट है एंड ऐसे कई और। एंड I think definitely इनमें से एक प्राइम कैंग भी होगा जो कि सबसे पावरफुल एंड ब्रूटल होगा।
So guys अगर इनमें से कोई कैंग मर भी गया तो कोई दूसरा उससे भी ज्यादा पावरफुल आ जाएगा। एंड इवन हमें कैंग वर्सेस कैंग भी देखने मिलेंगे, because जैसे मैंने आपको पहले बोला था कैंग के सबसे बड़े एनिमीज होते हैं वो खुद ही, आज ये पूरे टाइम एंड स्पेस पे राज करना चाहते हैं एंड उनके खुद के वेरिएंट्स ही उनके लिए सबसे बड़े थ्रेट हैं। तो गाइस मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ कैंग के लिए। लाइक I don't know कि हमें कौन कौन से वेरिएंट्स देखने मिलेंगे नेक्स्ट फेज में, लाइक फ्यूचर के mcu के फेज में लाइक कैंग्स ही कैंग्स होंगे। So I am super excited. तो guys that's it for today. And अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दें एंड आगे के सारे latest updates, news and theories के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। एंड मैं आपसे मिलूंगा in the next video. Bye.